नमस्कार दोस्तों, आपका बहुत बहुत स्वागत है। भाजपा के पूर्व सांसद बाहुबली रमाकान्त यादव जल्द ही कांग्रेस पार्टी में शामिल होंगे। सूत्रों के हवाले से पता चला है कि भाजपा से नाराज चल रहे पूर्व सांसद रमाकान्त यादव अब कांग्रेस पार्टी का दामन थामेंगे। सूत्रों के हवाले से बातचीत हो चुकी है रमाकान्त यादव की। पार्टी आलाकमान से बात करके जल्द ही रमाकान्त यादव इसकी घोषणा करेंगे। रमाकान्त यादव आजमगढ़ जिले के एक कद्दावर नेता माने जाते हैं। आजमगढ़ पूर्वांचल के बड़े नेता हैं रमाकान्त यादव। रमाकान्त यादव वर्ष 1985 में पहली बार निर्दलीय विधायक चुनकर गए। वह आजमगढ़ से चार बार विधायक और चार बार सांसद बन चुके हैं। भाजपा ने निरहुआ को टिकट दिया, इससे रमाकान्त यादव काफ़ी नाराज हो गए, इसीलिए वो अब भाजपा छोड़ कांग्रेस पार्टी में शामिल होने जा रहे हैं। बात करें रमाकान्त यादव की तो रमाकान्त यादव 2014 चुनाव में मुलायम सिंह को कड़ी टक्कर दिए थे। मुलायम सिंह यादव सिर्फ साठ हजार वोटों से ही चुनाव जीत पाए थे। रमाकान्त यादव का पूर्वांचल में बड़ा दबदबा है और पूर्वांचल के सबसे बड़े बाहुबली कहे जाते हैं। रमाकान्त यादव जल्द ही कांग्रेस पार्टी में शामिल होकर इसकी घोषणा करेंगे और वो लगभग रमाकान्त यादव बदैया से लोकसभा का चुनाव लड़ सकते हैं। सूत्रों के हवाले से पता चला है कि रमाकान्त यादव को कांग्रेस बदैया से टिकट दे सकती है और वो वहां से टिकट लेकर चुनाव लड़ सकते हैं। रमाकान्त यादव उत्तर प्रदेश के बड़े नेता कहे जाते हैं, बाहुबली छवि के माने जाते हैं रमाकान्त यादव। अब कांग्रेस में शामिल होकर वो कांग्रेस पार्टी से चुनाव लड़ेंगे। दोस्तों, ये रही बड़ी खबर। अगर आपको वीडियो अच्छी लगे तो चैनल जरूर सब्सक्राइब करें। बहुत बहुत धन्यवाद।